नमस्ते मैं हूँ शारंक टी आपका करियर और एड्मिशन मेंटॉर आज का वीडियो इंपोर्टन टॉपिक पर बना रहा हूँ बहुत सारे दिनों से कमेंट में आ रहे है या फिर मुझे परसनल पर पूछा जाया रहा है कि मेडिकल के टॉप पूने के कॉलेज इस कौन से है तो definitely उसके cut-off, fee structure, category wise cut-off इसके बारे मैं आपको जांकरी चाहिए होगी तो इस वीडियो में तीन से चार मिनिट में मैं ये explain करने के लिए try करूँगा कि आपके कौन से कौन से colleges पूने city में available है जो MBBS course offer करते है और उसका cut-off last year का कितना था, fee structure कितना था सो start करते है government colleges से, government college जो पूने district में आते हैं वो हम consider करते हैं वो है colleges दो, एक city में है, वो है BJ medical college, BJ medical top college में आता है, one of the best colleges in maharashtra में कहलाया जाता है तो उसका last year का open merit का जो cut-off है, वो 628 marks का था, last admitted seat वो एक 570 की हम छोड़ देता है, वो exceptional थी, otherwise 628 ये cut-off हम open merit के हिसाब से consider कर सकते हैं वही अगर हम OBC का देखेंगे, तो BJ medical के लिए 620 was the last year's cut-off, SC का cut-off 557 marks का था, ST का cut-off 443 marks के इतना नीचा आता है तो बाकी categories के अगर हम देखेंगे, तो almost cut-off OBC के आसपास ही रहते हैं, जिसमें BJ NT123 ये आते हैं अगर हम EWS के बारे में देखेंगे, तो EWS के जो cut-offs है, वो last year के almost equivalent with open heat है, 628 marks पे cut-off था BJ medical इस college जो आएगा, वो है GMC 12 मती, GMC 12 मती का अगर देखा जाए, तो वो college का open merit का last year का जो cut-off था, वो था 593 marks, अगर उसी को हम OBC से compare करेंगे, तो वो last year का cut-off था 581 marks का, SC का cut-off था 495 marks, ST का cut-off था 356 marks, EWS का cut-off देखेंगे, तो वो था 582 marks, बाकि VJ NT123 के cut-off almost ये OBC के इतने ही रहते हैं, अगर आपको private college में चलता है admission और ऐसे cut-off आपको चाहिए, तो उसमें best college आता है, वो है काशिबाई नवले, तो काशिबाई नवले का last year का open merit के हिसाब से cut-off था, वो था 529 marks, अगर उसी को अगर हम OBC, SC, ST ये सारे categories के लिए देखते हैं, तो उसके cut-offs आएंगे OBC के 509 marks, SC category का cut-off था 453 marks, ST category का cut-off था 319 marks, इतने cut-offs lower side पे आते हैं, अगर आप SC, ST में belong करते हो, तो अगर हम यही देखेंगे, माइमर, तड़ेगाओ का जो और एक private college है, उसके cut-off के बारे में, त तो उसका last year का cut-off था 501 marks according to open merit, अगर OBC के हिसाब से लिखेंगे, तो वो cut-off ज्यादा दिख सकता है by merit, पर वो आप open के हिसाब से भी receipt ले सकते हो, या फिर OBC के हिसाब से भी ले सकते हो, पर as per last admitted OBC candidate का cut-off देखा है देगा 528, तो उतना cut-off था last year के हिसाब से, SC category का cut-off था 459 marks, SC category के cut-off था 287 marks, EWS category रहती ही नहीं है, private colleges में definitely आपको EBC benefit मिलता है, पर EWS के cut-off आपको यहाँ पे भी नहीं मिलेंगे, तीसरा college एक important college है, वो है भारत रतना अटल भिहारी वाचपेई college, उसके open merit के cut-off थे last year के 551 marks, उसके बाद OBC के cut-off comparison में रखेंगे, तो वो थे 547 marks SC, ST के cut-off देखेंगे, तो respectively 454 और ST का था 307 marks, इसी प्रकार के और दो colleges है, जिसको हम deemed colleges बोलते हैं, University ही भारती विद्धाविट नाम से हमने सुनी होगी, या फिर D.Y.PARTIL पिंप्री नाम से सुनी होगी, So D.Y.PARTIL जो cut-off है उसका last year का, वो कम था, वो क्यों कम था, इसका भी reason है, क्योंकि वो fees ही ज्यादा लेता है, almost उसका officially fee structure जो है, वो 25 lakh है, hidden charges वगर extra ही रहता है, पर 25 lakh जिसको देना possible है, उसके लिए last year का cut-off था 212 marks, अगर यही हम भारती विद्धाविट के लिए देखते ह कम है, पर definitely ज्यादा ही है, वो है 23,50,000 तक, और और एक college है, जो कहने के लिए तो deemed कहला है जाता है, पर उसका cut-off ज्यादा रहता है, क्योंकि उसका fee structure कम है, वो है symbiosis, Symbiosis, Medical College, यह girls college है, 100 seat वाला college है, और इसका last year का cut-off था 538 marks, तो यह important colleges है, महराष्टा के और definitely top colleges है, पूने के, तो यह जानकर यह definitely आपके लिए useful रहेगी, ऐसे ही videos मैं definitely बाकी district wise colleges के लिए, बाकी courses के लिए भी बनाने वाला हूँ, आपको कौन से course की और कौन से colleges की cut-off की information चा comment box में mention कर दीजिए, ताकि मैं उस पे पहला video बना सकूँ, आपको कर यह video अच्छा लगता है, तो definitely like कीजिए, और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसको share कीजिए, मिलते हैं ऐसा ही, दूसरे video में तब तक के लिए धन्यवाद,